केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान का गुरुवार को नई दिल्ली में निधन हो गया है। पासवान के बेटे चिराग पासवान ने ट्वीट कर ये जानकारी दी है। पासवान पिछले कुछ समय से बीमार थे और दिल्ली के एक अस्पताल में भर्ती थे। तीन अक्टूबर को देर रात रामविलास पासवान के दिल का ऑपरेशन किया गया था। मौसम विज्ञानी कहे जाने वाले रामविलास पासवान उन्नीस सौ उनहत्तर में विधायक चुने गए थे। पासवान मोदी कैबिनेट में उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री थे। 5 जुलाई 1946 को बिहार के खगड़िया में जन्मे रामविलास पासवान कोसी कॉलेज और पटना यूनिवर्सिटी से अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्नीस सौ उनहत्तर में बिहार के डीएसपी के तौर पर चुने गए थे। उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी से विधायक बनने वाले पासवान राज नारायण और जयप्रकाश नारायण का अनुसरण करते थे। पासवान 1974 में पहली बार लोकदल के महासचिव बनाए गए थे। वे व्यक्तिगत रूप से राज नारायण, कर्पूरी ठाकुर और सत्येंद्र नारायण सिन्हा जैसे आपातकाल के प्रमुख नेताओं के करीबी थे। पासवान ने दो शादियाँ की थी। उनकी पहली पत्नी राजकुमारी देवी के साथ उनका रिश्ता उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ इक्यासी तक रहा। उन्नीस सौ बिरासी में उन्होंने रीना शर्मा से शादी की। पासवान के परिवार में उनकी पत्नी के अलावा दो बेटियाँ, उषा और आशा पासवान और एक बेटा चिराग पासवान है।